मुझे जाए जाए मेरा नाम है अब्दूराशिद और आप देख रहे हैं दे इंडियन बजट गेमर आज के इस वीडियो में दोस्तों में बात करने वाले हैं राइजन 2000 सीरीज के प्रोसेसर की ओवर क्लॉकिंग के बारे में हमारे चैनल पर दोस्तों बहुत सारे लोगों ने राइजन के प्रोसेसर लिये हुए हैं और वो चाहते हैं कि उसे ओवर क्लॉक किया जाए बहुत सारे लोग आप में से ऐसे हैं जईनोंने कभी ऊवर क्लॉकिंग नहीं करी है या ऊवर क्लॉकिंग करना चाहते हैं लेकिन उनको आईडिया नहीं है कि कौँं सी सेटिंग पर जाए जाए कौँं से सोफ़्य डाउनलोड किया जाए क्योंकि नेट पे बहुत सारे टूटोरियल है और बहुत सारे टूटोरियल तो confusing है well तो मैंने सुचा क्यों न चलो आज एक simple सी वीडियो बनाये जाए ताकि आपका processor कोई सा भी हो आप उसे easily overclock कर सकें इस steps बताने से पहले मैं आप लोग को कुछ चीदे बताना चाहता हूं पहली चीद और सबसे most important चीज लाला चे बुरी बला है जरूरी नहीं है अगर किसी बंदे का processor 4.2 GHz तक चला गया तो आपका भी processor 4.2 GHz तक चला जाएगा आपका processor अगर थोड़ा कम पर है तो उससे भी आपको काम चला लेना है ज्यादा हावास की चक्कर में आपना processor उड़ा देंगे या motherboard भी जला देंगे इस चक्कर में मैंने अपना एक motherboard भी गवाया है इसलिए मैं आपको बता रहा हूं overclocking को start करने से पहले मैं आपको अपने एक friend से मिलवाना चाहता हूँ अगर आप games की story Hindi में देखने में थोड़ा बहुत interested है तो आप मेरे दोस Series X को subscribe कर सकते हैं वो gameplay को Hindi में काफी अच्छी ता explain करते हैं वीडियो की description में दोस्तों मैं उनके channel का link दे दूँगा आप लोग वहाँ से जागा और उन्हें subscribe कर सकते हैं नव बात कर लेते हैं पहले कौन-कौन थी चीज़ों की आपको ज़रुत पड़ेगी technically तो आपको किसी चीज़ की भी ज़रुत नहीं पड़ेगी आपको बस आपका hardware चाहिए बस लेकिन फिर भी safety के माध्यम से मैं आपको कुछ चीज़े बता रहा हूँ overclocking करने से पहले आप वो चीज़े अपने पास ही रखें सबसे पहली चीज नो लालच अगर आपने चार GHz भी हिट कर लिया है तो मैं मानता हूँ आपने successfully overclocking कर लिया है 4.1, 4.2 की चक्कर में ना भागें दूसरी चीज cooling system आपको अपना system एक ऐसा case आपको ढूणना है कि at least जिसमे air flow अच्छा हो दो-तीन case fan हो उसमें या आप अपना cabinet ऐसी जगहां पर रखें या आप ठोड़ी हवा का flow अच्छा रहता हो क्यूंकि अगर air flow कम होगा आपका motherboard fry हो जाएगा तीसरी चीज और सबसे most important चीज वो है third party cooler liquid cooler एक बहुत ही अच्छी चीज है अगर आप liquid cooler effort कर सकते हो तो liquid cooler जरूर लें नहीं तो at least 3000 रुपय वाला cooler की जुरत पड़ेगी stock cooler stock frequency के लिए बढ़िया है लेकिन overclocking के लिए बिलकुल बेकार है आप कुछ भी उससे नहीं पाशकते इवन 100 MHz भी overclock नहीं कर सकते बिलकुल भी try भी ना करिएगा उससे overclock करने को अगर आपके पास third party cooler नहीं है तो overclocking का सपना छोड़ दीजिए नहीं कर सकते आप overclock एक decent cooler at least 3-4,000 रुपए का आपको चाहिए ही होगा overclock करने के लिए liquid cooler है तो बहुत अच्छी बात है चौथे नमबर की दोस्तों अगर बात करें तो यहाँ पर आप Ryzen Master software download कर सकते हैं अगर आप इन Windows overclocking करना चाहते हैं तो आप Ryzen Master का use करके भी आप कर सकते हैं लेकिन मैं हमेशा आपको BIOS वाला method ही suggest करूँ है क्योंकि वह ज्यादा reliable होता है आपको वहाँ पर ज्यादा control मिलता है in comparison to in Windows एप्लिकेशन पाच्वा और हमारा last software की बात करें तो वह है AIDA64 Extreme यह basically एक stress test के लिए एक application है कि आपने overclocking successful करा की नहीं उसका क्या impact पड़ रहा है आपके अपने system पे जितने भी software और cooler का बारे में मैंने आपको बताया है वीडियो को description में मैं link ले दूँँँगा आप वहाँ से जाकर purchase कर सकते हैं नव बात कर लेते steps के बारे में कुछ भी करने से पहले आपको AMD का chipset driver download कर लेना और install कर लेना है यह basically आपके windows में आपके processor को थोड़ी बहुत extra accessing देता है मतलब की थोड़ा और जादा खुल कर काम करने के सुभीदा दे देता है now आपका system ready है overclock करने के लिए सबसे पहले आपको करना यह है BIOS में बूट करना है BIOS में बूट करने के लिए पहले आपको अपना PC shutdown करना पड़ेगा वापस से आपको अपना system start करना है by pressing delete button delete button दोस्तों आपको बहुत बार दबाना है BIOS में बूट करने के लिए यहाँ पर मैं overclock के लिए MSI की तरफ से भेजा हुआ tomahawk motherboard का यूज कर रहा हूँ जो कि gaming motherboard है आपको बहुत सारी inbuilt profile यहाँ पर दे देता है आप यहाँ पर कोई और सभी motherboard आपका हो B350 at least होना चाहिए overclock के लिए अगर आपका B350 chipset वाला motherboard है तो आप overclock कर सकते हैं मेरे case में Ryzen 5 2600 है जो कि gaming profile on करने के बाद 3.85 GB तक पहुँच जाता है अगर आप इतने से ही संतुष्ट हैं तो आप मुबारा को आपने overclock कर ली अगर आप थोड़ा और आगे overclock करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको overclocking section में जाना होगा overclocking section में जाते साथ ही सबसे पहले आपको अपना प्रोसेसर का voltage change करना होगा आपको overclock करने के लिए 1.3125 voltage लिखना होगा थोड़े उपर ही दोस्तों यहाँ पर आपको option मिल जाता है CPU multiplier का मिसाल के तोर पर अगर आपको 3.8 GHz सक overclock करना है तो यहाँ पर आपको 38 लिखना पड़ेगा 4 GHz सक overclock करना है तो यहाँ पर आपको 40 लिखना होगा यहाँ पर पहले हम लोग 4 GHz तक ही overclock ट्राय करते हैं देखते हैं हमारा stable होता भी है की नहीं पहले voltage आपको 1.3125 voltage लिखना है उसके बाद CPU multiplier में जाकर यहाँ पर आपको 40 लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बाकी कोई setting के साथ छेड़ चाड़ नहीं करनी है setting में दोस्तों जाकर अब आपको save and reboot कर देना है रिबूट होते साथ ही दोस्तों आपको अपने Windows पर पहुँच जाना है और AIDA software को launch कर देना है अब आपको यहाँ पर दिखा देगा कि आपने अपना प्रोसेसर 4 GHz सक ओवर क्लॉक कर लिया है यह आधा प्रोसेस है अब आधा आपकी बात आती है वह होती है टेस्टिंग AIDA 64 EXIME software को अब आपको launch करना है यहाँ पर आपको 4 GHz दिखा देगा लेकिन अब आपको stress test करना है यहाँ पर आके बहुत सर्य लोग fail हो जाते हैं Stress test करना है at least 5 मिनट यहाँ पर आपको अपने CPU के temperature को अच्छे से देखना है अगर आपका temperature 5 मिनट के अंधर ही अंदर 85 से जादा बढ़े तो इसका मतलब आपकी overclocking successful नहीं है अगर आपका temperature 85 degree से नीचे रहता है तो यह pretty normal है क्योंकि यह 100% load पर है अगर आपका temperature इससे कम है मतलब कि बहुत अच्छी बात है आप थोड़ा और overclock कर सकते हैं processor का temperature अगर 85 से जादा है तो आपको down clock करना पड़ेगा फिलाल तो मेरा दोस्तो 4 GHz पर बहुत ही अच्छे से stable है और यहाँ पर जो आपको average temperature है वो आपको 8283 देखने को मिल रहा है मतलब कि मैं चाहूं तो 4.2 GHz तक में भी overclock कर सकता हूं लेकिन मैं 4 GHz पर happy हूं आप लोग चाहें तो और आगे का भी try कर सकते हैं वेल तो दोस्तो ये था total method overclocking के बारे में आशा करता हूं थोड़ा voltage और multiplier के हाथ खेल कर आप थोड़ा अच्छी और stable setting भी पा सकते हैं तो दोस्तो यही था इस वीडियो में आशा करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो पहले जल्दी से लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को क्योंकि हम लोग लाते रहते हैं इसे daily awesome content तो अंतिक देखने के लिए thank you